आप सभी विद्यार्थियों का एक बार पुनः स्वागत है Subhash study centre YouTube channel पर। आज का यह वीडियो कक्षा 10 के छात्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि इस वीडियो के द्वारा हम आपके साथ साझा करेंगे हिंदी विषय का मॉडल पेपर, जो आपकी वार्षिक परीक्षा 2022 के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से आपकी बोर्ड परीक्षा में ज़रूर प्रश्न पूछे जाएंगे। और मैं आपको जानकारी दूंगा कि हिंदी विषय का जो मॉडल पेपर है यह कितने पूर्णांक का है और आपकी बोर्ड परीक्षा का जो पेपर होगा इसका पूर्णांक क्या होगा, समय आपको कितना मिलेगा और कौन सा प्रश्न कितने नंबर का पूछा जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मॉडल पेपर का पूर्णांक कितना होगा। हिंदी विषय का जो पेपर होगा इस पेपर का पूर्णांक होगा 70 अंकों का, यानी पेपर का पूर्णांक कितना होगा, 70 अंकों का पेपर का पूर्णांक होगा। और समय कितना होगा, समय होगा तीन घंटे पंद्रह मिनट, तीन घंटे पंद्रह मिनट, तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय आपको मिलेगा पेपर में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं नोट्स यानी निर्देश दिया होगा कुछ इस तरीके से कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या एक का, प्रश्न संख्या एक का जो कि इस प्रकार से पूछा गया है और कुछ इसी तरीके से आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जाएगा। और ये जो प्रश्न है आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए आप इस मॉडल पेपर को ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। और यदि आप कमेंट करेंगे तो मैं इस मॉडल पेपर का संपूर्ण हल, जी हाँ, मैं इस मॉडल पेपर का संपूर्ण हल करके बता दूंगा वीडियो के द्वारा, और साथ ही साथ बता दूंगा कि आपको किस तरीके से बोर्ड परीक्षा में कॉपी लिखनी है, क्योंकि तरीका भी आपको आना चाहिए, वरना आपको नंबर अच्छे नहीं मिल सकते। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक का के अंतर्गत प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। यहाँ पर चार कथन दिए गए हैं, सत्य कथन पहचानने पर आपको एक नंबर मिलेगा, यानी एक नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। और प्रश्न संख्या एक खा के अंतर्गत भी प्रश्न है बहुविकल्पी के रूप में, निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के लेखक का नाम लिखिए। यहाँ पर चार कृतियों का नाम लिखा है, आपको किसी एक कृति यानी एक रचना के लेखक का नाम लिखना है। यह प्रश्न एक नंबर का पूछा गया है। यहां पर आप देख सकते हैं एक ग के अंतर्गत प्रश्न पूछा गया है, जंजीरें और दीवारें किस विधा पर आधारित रचना है। एक नंबर का यह भी प्रश्न है और यहां पर चार विकल्प दिए गए हैं।
और अगला प्रश्न है एक घा के अंतर्गत कंकाल किस विधा की रचना है, यह भी बहुविकल्पी प्रश्न है, एक नंबर का यह भी प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ आप देख सकते हैं एक अंगा के अंतर्गत क्या भूलूं क्या याद करूं किस विधा की रचना है, तो यह भी बहुविकल्पी प्रश्न है और एक नंबर का प्रश्न है। यानी प्रश्न संख्या एक के अंतर्गत एक का है, एक खा, गा, घा और अंगा, ये सभी बहुविकल्पी प्रश्न अब की बार पूछे जाएंगे आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 में। और प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का होगा, एक नंबर का होगा। यहां पर आप देख सकते हैं। और ये जो प्रश्न है 2022 बोर्ड परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप देख सकते हैं अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो का के अंतर्गत प्रयोगवादी काव्य की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। यहां से प्रश्न जरूर पूछा जाता है, चाहे वो प्रयोगवादी काव्य हो, चाहे वो छायावादी काव्य हो, या रीत काल की दो विशेषताएं हो, या आदिकाल की या भक्ति काल की, यहां से एक प्रश्न जरूर बनता है आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए। और यह प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप देख सकते हैं दो नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। और प्रश्न संख्या दो खा के अंतर्गत आप देख सकते हैं रीत काल की कोई दो प्रमुख प्रवृत्तियां लिखिए यानी विशेषताएं बताइए, तो यह प्रश्न भी दो नंबर का पूछा गया है। प्रश्न संख्या दो गा के अंतर्गत पूछा गया है छायावाद के किसी एक कवि का नामोल्लेख कीजिए, तो यह प्रश्न पूछा गया है एक नंबर का। प्रश्न संख्या तीन जो कि इस प्रकार से आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा, निम्नांकित गद्यांशों में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं तीन का और तीन खा, यहां पर आप देख सकते हैं तीन का और तीन खा दो गद्यांश दिए गए हैं और दोनों गद्यांशों के नीचे प्रश्न दिए गए हैं। आपको क्या करना है, किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है और इन प्रश्नों का उत्तर देने पर आपको कितने नंबर मिलेंगे, छह नंबर मिलेंगे। यानी आपको क्या करना है, किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है और छह नंबर पक्के कर लेना है। प्रश्न संख्या चार जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक पद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए और उसका काव्यगत सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर चार का के अंतर्गत पद्यांश दिया गया है, बुरो बुराई जो तजय तो चित्त खरो डरातु, ज्यो निकलंक मयंक लखी गनय लोग उत्पातु, स्वारथ सुकृत न श्रम वृथा देख विहंग विचारि, बाज पराये पान परी तू पक्षिनु ना मारे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बिहारी लाल जी के द्वारा रचित दोहे हैं और मैंने बिहारी लाल जी से संबंधित जो जितने भी दोहे हैं आपकी पाठ्य पुस्तक में सभी का संदर्भ, व्याख्या एवं काव्यगत सौंदर्य से रिलेटेड वीडियो उपलब्ध करा दिया है, आप चैनल की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। अगला है यहाँ पर चार खा के अंतर्गत निर्भय स्वागत करो मृत्यु का, मृत्यु एक है विश्राम स्थल, जीव जहां से फिर चलता है, धारण कर नव जीवन संबल। मृत्यु एक सरिता है जिसमें श्रम से कातर जीव नहाकर फिर नूतन धारण करता है, काया रूपी वस्त्र बहाकर। तो यह जो पद्यांश है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको चैनल की प्लेलिस्ट में इस पद्यांश से रिलेटेड भी वीडियो देखने को मिल जाएगा, जिसमें मैंने इसका संदर्भ, व्याख्या एवं काव्यगत सौंदर्य बताया हुआ है। आपको क्या करना है, प्रश्न संख्या चार के अंतर्गत आपको किसी एक पद्यांश का संदर्भ लिखना है, व्याख्या एवं काव्यगत सौंदर्य लिखना है, जिसके लिए आपको छह नंबर मिल जाएंगे। यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या पांच का के अंतर्गत पूछा जाएगा आपकी बोर्ड परीक्षा में, निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए और उनकी एक रचना का नाम लिखिए। और यह प्रश्न पूछा जाएगा तीन नंबर का। यहां पर आप देख सकते हैं तीन महत्वपूर्ण लेखकों का नाम लिखा है। आपको क्या करना है, किसी एक लेखक का जीवन परिचय लिखना है और उनकी किसी एक रचना का नाम लिखना है, जिसके लिए तीन नंबर निर्धारित हैं। अगला है पांच खा के अंतर्गत निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक रचना का नाम लिखिए। तीन नंबर का यह प्रश्न पूछा जाएगा। और यहां पर आप देख सकते हैं तुलसीदास, श्याम नारायण पांडे, माखनलाल चतुर्वेदी। आपको चैनल की प्लेलिस्ट में यहां पर जितने लेखक दिए गए हैं, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, रामचंद्र शुक्ल, तुलसीदास, श्याम नारायण पांडे और माखनलाल चतुर्वेदी, सभी से रिलेटेड वीडियो यानी सभी का जीवन परिचय और उनकी महत्वपूर्ण रचनाओं से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएंगे। बिल्कुल आसान तरीके से मैंने बताया है इन सभी का जीवन परिचय आप देख सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या छह जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, निम्नलिखित का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या छह के अंतर्गत संस्कृत का एक गद्यांश दिया गया है और अथवा में एक पद्यांश भी पूछा जाएगा। और आपको क्या करना है, किसी एक का संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है, जिसके लिए आपको चार नंबर मिलेंगे। छह अथवा में पूछा गया है, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत। इस श्लोक का आप संदर्भ और हिंदी अनुवाद लिख सकते हैं। तो आपको मैंने बता दिया है कितने नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है, चार नंबर का। कितने नंबर का? चार नंबर का प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न संख्या सात का जो कि इस प्रकार से पूछा जाएगा, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ कोई श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप दो श्लोक याद कर लीजिए। कितने?
दो श्लोक आप जरूर याद कर लीजिए। यदि एक श्लोक आ जाता है तो आप दूसरा श्लोक लिख लेंगे और ये जो दो नंबर हैं आपके पक्के हो जाएंगे। यहाँ पर प्रश्न संख्या सात खा के अंतर्गत पूछा गया है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार प्रश्न पूछे गए हैं। आपको क्या करना है, किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में देना है, जिसके लिए आपको दो नंबर मिलेंगे। यहाँ अगला प्रश्न है आठ का के अंतर्गत हास्य रस अथवा करुण रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। तो आप चाहे तो हास्य रस की परिभाषा लिख सकते हैं अथवा चाहे तो आप करुण रस की परिभाषा लिख सकते हैं उदाहरण सहित। आपको चैनल की प्लेलिस्ट में हास्य रस और करुण रस दोनों रसों से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा। आप यहां आप देख सकते हैं प्रश्न यह पूछा गया है कितने नंबर का, दो नंबर का, और आपकी बोर्ड परीक्षा में भी दो नंबर का ही पूछा जाएगा यह प्रश्न। प्रश्न संख्या यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ खा के अंतर्गत पूछा गया है, रोला अथवा सोरठा की परिभाषा सोदाहरण लिखिए। और यह प्रश्न पूछा गया है दो नंबर का। आपको चैनल की प्लेलिस्ट के द्वारा रोला अथवा सोरठा छंद की परिभाषा से रिलेटेड वीडियो देखने को मिल जाएगा। और अगला है प्रश्न आठ गा के अंतर्गत रूपक अथवा उपमा अलंकार की परिभाषा लिखकर उसका उदाहरण भी दीजिए। और यह प्रश्न आया हुआ है दो नंबर का, और इसी तरीके से आपकी बोर्ड परीक्षा में दो नंबर का ही प्रश्न पूछा जाएगा। और आपको चैनल की प्लेलिस्ट में रूपक अलंकार, उपमा अलंकार और उत्प्रेक्षा अलंकार, और कौन सा उत्प्रेक्षा अलंकार, सभी का मैंने लक्षण बता दिया है, यानी सभी अलंकारों की परिभाषा और उदाहरण से रिलेटेड वीडियो आप देख सकते हैं चैनल की प्लेलिस्ट के द्वारा। प्रश्न संख्या नौ का के अंतर्गत आप देख सकते हैं पूछा गया है निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए। यहां पर आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या नौ का, जो कि इस प्रकार से आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। यहां पर छह उपसर्ग दिए गए हैं, आपको क्या करना है, किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाना है और ये तीन नंबर बिल्कुल पक्के कर लेना है। प्रश्न संख्या नौ खा के अंतर्गत आप देख सकते हैं आया है प्रश्न, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाइए। तो यहाँ पर छह प्रत्यय दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। आपको किन्हीं दो का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाना है, जिसके लिए कितने नंबर, दो नंबर निर्धारित हैं। प्रश्न संख्या नौ गा के अंतर्गत पूछा गया है निम्नलिखित में से किन्हीं दो का समास विग्रह कीजिए और समास का नाम भी लिखिए। यहां पर चार विकल्प दिए गए हैं, आपको किन्हीं दो का समास विग्रह करना है और समास का नाम भी बताना है, जिसके लिए आपको दो नंबर इस प्रश्न से भी मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है नौ घा के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन्हीं दो के तत्सम रूप लिखिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं छह विकल्प दिए गए हैं। आपको क्या करना है, किन्हीं दो के तत्सम रूप लिखना है और दो नंबर बिल्कुल पक्के कर लेना है। प्रश्न संख्या नौ अंगा के अंतर्गत आप देख सकते हैं पूछा गया है निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। यहाँ आप देख सकते हैं छह विकल्प दिए गए हैं। आपको किन्हीं दो के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखना है, जिसके लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे, दो नंबर मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या दस का के अंतर्गत पूछा गया है निम्नलिखित में से किन्हीं दो में से संधि कीजिए तथा संधि का नाम लिखिए। तो यहाँ पर जो चार विकल्प दिए गए हैं आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं और यह जो प्रश्न पूछा जाएगा दो नंबर का पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या दस खा के अंतर्गत आप देख सकते हैं आया है प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के रूप पंचमी विभक्त द्विवचन में लिखिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं पहला है मधु अथवा नदी, दूसरा है फल अथवा मती। आपको क्या करना है, पंचमी विभक्त द्विवचन यहां पर पूछा गया है पंचमी विभक्त द्विवचन, और प्रश्न में परिवर्तित करके भी पूछा जा सकता है कि चतुर्थी विभक्ति या तृतीया विभक्ति, कुछ भी पूछा जा सकता है। और यह जो प्रश्न पूछा जाएगा आपकी बोर्ड परीक्षा में दो नंबर का पूछा जाएगा। अगला प्रश्न यहां आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या दस गा के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसी एक की धातु, लकार, पुरुष तथा वचन लिखिए। यहां पर आप देख सकते हैं तीन विकल्प दिए गए हैं। आपको क्या करना है, किसी एक की धातु, लकार, पुरुष तथा वचन लिखना है, जिसके लिए दो नंबर मिल जाएंगे। प्रश्न संख्या दस घा के अंतर्गत आप देख सकते हैं पूछा गया है निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। तो यह प्रश्न पूछा जाएगा दो नंबर का और संस्कृत के वाक्य होंगे चार। आपको किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना है और ये दो नंबर बिल्कुल पक्के कर लेना है। प्रश्न संख्या 11 जो कि इस तरीके से आपकी बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा, निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं यातायात की समस्याएं एवं उनका निराकरण, दूसरा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, तीसरा है राष्ट्रीय एकता का महत्व और चौथा है बाढ़ का विनाशकारी दृश्य, पांचवा है पर्यावरण प्रदूषण समस्या एवं रोकथाम। तो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में पर्यावरण प्रदूषण समस्या एवं रोकथाम और कोरोना वायरस से रिलेटेड निबंध का वीडियो देखने को मिल जाएगा, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है 2022 बोर्ड परीक्षा के लिए। तो आप देख सकते हैं चैनल की प्लेलिस्ट के द्वारा।
और आपको क्या करना है, किसी एक विषय यानी या जो प्रश्न पूछा गया है प्रश्न संख्या 11, आपको इन विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। और यह जो प्रश्न पूछा जाएगा कितने नंबर का, छह नंबर का पूछा जाएगा। प्रश्न संख्या 12 जो कि यहाँ आप देख सकते हैं, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। यहाँ आप देख सकते हैं तीन नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। और ये आप देख सकते हैं प्रश्न संख्या 12 का के अंतर्गत मुक्तिदूत खंड काव्य के द्वितीय सर्ग की कथावस्तु अपने शब्दों में लिखिए। तो आपको इस प्रश्न के उत्तर में क्या करना है, जो आपके जिले में, जो आपके जिले में यानी आपके जिले में जो खंड काव्य निर्धारित है, जो आपके जिले में खंड काव्य निर्धारित है उसी को आप ध्यान देंगे, उसी को आप पढ़ेंगे और उसी से रिलेटेड प्रश्न का उत्तर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यदि आपके जिले में मुक्तिदूत खंड काव्य निर्धारित है तो आप देख सकते हैं मुक्तिदूत खंड काव्य से दो प्रश्न पूछे गए हैं। बारह का के अंतर्गत मुक्तिदूत खंड काव्य से दो प्रश्न पूछे गए हैं। आपको क्या करना है, किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है और तीन नंबर आपको मिल जाएंगे। इसी तरीके से आप देख सकते हैं बारह खा के अंतर्गत ज्योति जवाहर खंड काव्य का कथानक संक्षेप में लिखिए। और यहाँ पर ज्योति जवाहर खंड काव्य के जिस पात्र ने आपको सबसे अधिक प्रभावित किया हो उसका चरित्रांकन कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं बारह गा के अंतर्गत अग्र पूजा खंड काव्य से भी दो प्रश्न पूछे गए हैं। और यहाँ पर बारह घा के अंतर्गत मेवाड़ मुकुट खंड काव्य से भी दो प्रश्न पूछे गए हैं। और बारह अंगा के अंतर्गत जय सुभाष खंड काव्य से भी दो प्रश्न पूछे गए हैं। और बारह चा के अंतर्गत आप देख सकते हैं मातृभूमि के लिए खंड काव्य से भी दो प्रश्न पूछे गए हैं। और यहाँ बारह छा के अंतर्गत आप देख सकते हैं कर्ण खंड काव्य के भी दो प्रश्न यानी कर्ण खंड काव्य से भी दो प्रश्न पूछे गए हैं। और अगला है बारह जा के अंतर्गत कर्मवीर भरत खंड काव्य से दो प्रश्न पूछे गए हैं। और अगला है बारह झा के अंतर्गत तुमुल खंड काव्य से आप देख सकते हैं दो प्रश्न पूछे गए हैं। तो जो खंड काव्य आपके जिले में, जो खंड काव्य आपके जिले में क्या हो, निर्धारित हो, जो खंड काव्य आपके जिले में निर्धारित हो, जो खंड काव्य आपके जिले के लिए निर्धारित है, आपको उसी खंड काव्य के किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है और तीन नंबर बिल्कुल पक्के कर लेना है। तो यह जो मॉडल पेपर है आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से जरूर बनेंगे प्रश्न आपकी परीक्षा में। तो यदि आप कमेंट करेंगे तो मैं जल्द से जल्द इस मॉडल पेपर का संपूर्ण हल करके बता दूंगा वीडियो के द्वारा, और यह भी बता दूंगा कि आपको बोर्ड परीक्षा में बोर्ड परीक्षा में बोर्ड परीक्षा में कॉपी किस तरीके से लिखनी है, बोर्ड परीक्षा में कॉपी किस तरीके से लिखनी है, और आपको चैनल की प्लेलिस्ट के द्वारा अन्य महत्वपूर्ण मॉडल पेपर से रिलेटेड भी वीडियो देखने को मिल जाएंगे। इस वीडियो को आप अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अब आप अपनी बोर्ड परीक्षा 2022 की बेहतर तैयारी करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि अब आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 का कार्यक्रम जल्द से जल्द निर्धारित कर दिया जाएगा यूपी बोर्ड के द्वारा। और अब आप बिल्कुल सचेत हो जाइए और बोर्ड परीक्षा 2022 की बेहतर तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।